लोकसभा चुनाव की बात करें तो भाजपा ने भी अपने एक उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह, राजनाथ सिंह नेता जैसे के नेताओं को भी इस लिस्ट में शामिल किया गया। अगर राजस्थान की बात करें तो राजस्थान की लोकसभा की 25 सीटों में से 15 सीटों पर उन्होंने अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। नमस्कार, मैं अंशिका सिंह और खबरनामा के इस कार्यक्रम में आज मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं KD News का editor and chief Lokesh Verma. नमस्कार सर।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
सर, लोकसभा की 25 सीटों पर भाजपा ने अपने 15 प्रत्याशी को घोषित कर दिया है, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी बहुत पहले से मैराथन बैठकें कर रही थी और जिस तरीके से अभी तीन से चार दिनों पहले देखे प्रधानमंत्री देर रात से और तड़के रात तक लगभग चार बजे के आसपास उस बीजेपी मुख्यालय से बैठक में से निकले थे, तो लगभग सीटों की घोषणा करने की संभावना थी। और अभी तो कांग्रेस तो यात्राओं में व्यस्त है, कांग्रेस तो इस पर भी विचार ही नहीं कर रही है। एक सौ पचानवे नामों की सूची देश भर में उन्होंने जारी की है। बड़े नाम जैसा आप बता रहे थे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का है, अमित शाह का है, राजनाथ सिंह है, हेमा मालिनी है, ऐसे बड़े चेहरों को मौका दिया जा रहा है। बहुत सारे मिनिस्टर्स के भी टिकट काट दिए गए, नए चेहरों को भी मौका है। लेकिन आप सवाल कर रहे हैं राजस्थान को लेकर, तो राजस्थान की अगर हम सिलसिलेवार बात करें तो आप अभी 25 लोकसभा की सीटें हैं, उसमें से 15 सीटों की घोषणा कर चुके हैं। वो 15 सीटों में मुझे लगता है कि जो उनको सेफ, जो उनकी सीटें लग रही थी, जहां बड़ा विवाद नहीं था, उनको सबसे पहले उन्होंने घोषित किया है, जो मुझे समझ आ रहा है।
जोधपुर में गजेंद्र सिंह को उन्होंने ये ऐलान किया है, मतलब लोकसभा चुनाव के लिए, तो क्या मायने उसके, गजेंद्र सिंह को क्यों?
देखिए, जो पंद्रह की पंद्रह सीटें हैं, मैं उनका पूरा विश्लेषण आपको बता देता हूं। सबसे पहले आप बात करें जोधपुर की। देखिए, जोधपुर में जो पिछले दिनों में घटनाक्रम हो रहा था, शेरगढ़ से जो विधायक हैं बाबू सिंह राठौड़, वो जिस तरीके से हमलावर हो रहे थे गजेंद्र सिंह शेखावत के ऊपर, उसको समझना चाहिए। एक्चुअल में वो जो हमलावर हो रहे थे तो बाबू सिंह राठौड़ नहीं, उसके पीछे कांग्रेस और भाजपा के कुछ नेता थे जो लगातार चाह रहे थे कि गजेंद्र सिंह शेखावत के जोधपुर में विरोध हो। ऐसा न केवल इस चुनाव में 2024 में नहीं, 2019 में भी करने का प्रयास किया गया था। लेकिन गजेंद्र सिंह शेखावत का बड़ा कद है राजस्थान की राजनीति में, केंद्र की राजनीति में, जल शक्ति मंत्री और ईआरसीपी का मसला जो मध्य प्रदेश के साथ में और राजस्थान के साथ में सोल्व हुआ है, उसको लेकर भी गजेंद्र सिंह शेखावत एक सॉफ्ट इमेज में काम कर रहे हैं। तो मुझे तो ये लग रहा था शुरू से कि गजेंद्र सिंह शेखावत के टिकट पर कोई संशय नहीं है, और वैसा ही हुआ। पहली सीट में ही गजेंद्र सिंह शेखावत को वहां से टिकट मिल गया है। पिछली बार उनके सामने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बेटे चुनाव लड़े वैभव गहलोत। इस बार वहां पर वैभव गहलोत के चुनाव लड़ने की संभावनाएं कम है, क्योंकि वो जालोर सिरोही जाना चाहते हैं, तो वैभव गहलोत उनके सामने नहीं आ रहे। जोधपुर सीट का तो मेरे पास ये विश्लेषण है।
आ, पाली में पीपी चौधरी को चुना गया, तो उसके क्या
मैं मैं बता रहा हूँ, अगर मारवाड़ से शुरू होते हैं, जोधपुर की बात करें, अब पाली में आप पीपी चौधरी पे आ जाइए। पीपी चौधरी लगातार कंटिन्यू वहां पर एमपी रह रहे हैं, सांसद हैं पाली से। उनकी भी छवि बहुत साधारण है, एक साधारण कार्यकर्ता जैसी उनकी छवि है। इसलिए मुझे लगता है कि उनके नाम का कोई विरोध नहीं है, इसीलिए पीपी चौधरी को पाली से फिर से रिपीट किया गया है। उनके नाम पर कोई विरोध था भी नहीं, तो मुझे लगता है कि यही वजह थी पाली से पीपी चौधरी आगे। मारवाड़ की दो सीटें हैं। अब मैं अगर वहीं से जुड़ती एक सीट और बताऊं आपको, जैसलमेर और बाड़मेर की है। वहां से कैलाश चौधरी हैं। कैलाश चौधरी खुद एक मंच से कह रहे थे कि देखिए मुझसे जो गलती हुई, वो वीडियो भी लगातार मीडिया में चला कि अगर मुझसे कोई गलती हो गई तो उसकी सजा मेरे प्रधानमंत्री को मत देना। उन्हें लग रहा था कि उनके टिकट पर कहीं ना कहीं कोई संशय हो सकता है, लेकिन शानदार बतौर कार्य का कार्यकाल में कृषि राज्य मंत्री रहे हैं, बड़ा उनके पास में ओहदा रहा है मोदी सरकार में, तो उनका टिकट भी बड़ी आसानी से हो गया। और अब देखते हैं रिजल्ट, क्योंकि देखिए भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री मोदी इस बात को लेकर बहुत आश्वस्त हैं कि सारा चुनाव केवल एकमात्र चेहरे नरेंद्र मोदी जी के नाम पे लड़ा जाएगा। और उस चुनाव को लेकर भाजपा में मैं बहुत पहले से एक बात कह रहा हूं कि टिकट पाना सबसे बड़ी जीत है, जीत पाना आसान है। मतलब अगर बीजेपी का टिकट आपको मिल गया, एटलीस्ट आपने नब्बे परसेंट की लड़ाई को कवर कर लिया है।
कर लिया।
तो ये वो सीटें हैं, जैसे आपने बात की गजेंद्र सिंह शेखावत जोधपुर से बहुत मजबूत है, पीपी चौधरी पाली से बहुत मजबूत है, और बाड़मेर जैसलमेर की बात करें तो वहां से, लेकिन मुकाबला कैलाश चौधरी का भी आसान नहीं रहेगा।
कैलाश चौधरी।
अंशिका मैं बताऊं आपको, वहां पर जो हेमाराम चौधरी हैं कांग्रेस से, और वहीं एक एमएलए भी जीत के हैं प्रभा चौधरी, दोनों का नाम कांग्रेस से चल रहा है। अगर हेमाराम खुद चुनाव लड़ते हैं, क्योंकि पिछली बार जिस तरीके से विधानसभा चुनाव उन्होंने नहीं लड़ा, तो मुझे लगता है फिर बहुत अच्छा मुकाबला वहां पर होगा। तीन सीटें जो है ये,
जालोर सिरोही में लुम्बाराम चौधरी का नाम आया।
इसके बारे में मैं आपको बताऊं, जैसे ही लुम्बाराम चौधरी का नाम आया सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल होने लगा। वो एक अपनी मोटरसाइकिल पर कार्यकर्ता के साथ में बैठकर कार्यालय जा रहे हैं। लुम्बाराम चौधरी कौन है पहले ये जानिए आप। देखिए जालोर सिरोही से देवजी पटेल सांसद रहे हैं। देवजी पटेल को विधानसभा में टिकट दिया गया और वो बुरी तरीके से हार गए, तीसरे नंबर पर रहे हैं वो वहां से। अब पार्टी का ये मैसेज था कि भाई विधानसभा चुनाव में हारे हुए लोगों को लोकसभा का टिकट नहीं दे रहे। केवल एक अपवाद राजस्थान में यूज किया गया है, वो है ज्योति मिर्धा का, जिन्हें नागौर से टिकट दिया। उसके ऊपर हम बाद में आएंगे, पहले हम वापस जालोर सिरोही की बात कर लेते हैं। जालोर सिरोही में लुम्बाराम चौधरी का जो व्यक्तित्व है वो भी बहुत साधारण कार्यकर्ता का है, और मुझे लगता है कि विधानसभा चुनाव में टिकट चाह रहे थे, पार्टी ने उन्हें टिकट नहीं दिया और उसी का फायदा देकर यह मैसेज दिया गया। देखिए विधानसभा चुनाव में अगर टिकट नहीं मिला तो लोकसभा चुनाव में देखो हमने एमपी का टिकट दे दिया, तो लुम्बाराम चौधरी वहां से बीजेपी के प्रत्याशी हुए हैं। बहुत सादगी वाले व्यक्ति हैं, साधारण व्यक्तित्व वाले व्यक्ति हैं। मुकाबला किससे होगा? कांग्रेस अगर जो नाम चला रही है मुख्यमंत्री के बेटे, पूर्व मुख्यमंत्री के बेटे वैभव गहलोत का, तो भी अच्छा मुकाबला वहां हो सकता है। ये मारवाड़ की राजनीति भी फिलहाल हम देख रहे हैं।
बीकानेर में अर्जुन लाल मेघवाल का नाम आ रहा है, तो उससे जातिवाद से कोई रिलेटेड है क्या?
नहीं, नहीं वहां पर तो मैं आपको बता दूं, वो तो रिजर्व सीट है। मैं आपको बताऊं, दूसरी चीज, बीकानेर में अर्जुन राम मेघवाल जो है वो कानून मंत्री रहे, संसदीय कानून मंत्री रहे, बड़ा ओहदा है, बड़ा चेहरा है। हालांकि उनके ऊपर बहुत सारे हमले हुए थे, उनके ऊपर आईएएस रहते हुए भ्रष्टाचार के आरोपों पर काफी हमलावर हुए थे विधानसभा चुनावों को लेकर। एक समय उनका नाम मुख्यमंत्री की रेस में भी चला था, लेकिन अब अर्जुन राम मेघवाल को समझिए आप, अर्जुन राम मेघवाल बहुत विश्वस्त हैं। दूसरी बड़ी बात यह है कि भाजपा जो है वो एससी वोटर्स को भी अपने आप ने, जो आपने कहा ना कि कास्ट फैक्टर, जाति फैक्टर, तो दो टिकट हुई हैं, एक तो रामस्वरूप कोहली की टिकट हुई है भरतपुर से रंजीता कोहली की जगह, और एक अर्जुन राम मेघवाल की बीकानेर से, दोनों एससी समुदाय से आते हैं। यही कारण है कि एससी का एक बड़ा चेहरा राजस्थान में अर्जुन राम मेघवाल को बनाकर लाया जा रहा है और मुझे लगता है कि वहां का टिकट भी बहुत आसानी से उन्हें मिलने वाला था। अच्छा मुकाबला होगा, मंत्री हैं केंद्र में अर्जुन राम मेघवाल, तो वहां भी टिकट का सही मायने में मुझे लगता है भाजपा ने ठीक फैसला किया है।
नागौर से ज्योति मिर्धा का नाम आ रहा था, उसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, नागौर की अगर पिछली बार बात करें तो भाजपा यहाँ पर नहीं लड़ी थी, ये पिछली बार गठबंधन में थी। श्री हनुमान बेनीवाल जो आरएलडी के सुप्रीमो हैं, अभी उन्होंने कृषि कानूनों को लेकर गठबंधन को तोड़ दिया था, तो 24 पे भाजपा इंडिपेंडेंट लड़ रही थी और पिछली बार ये सीट उन्होंने गठबंधन में हनुमान बेनीवाल के लिए छोड़ दी थी। ज्योति मिर्धा जैसे ही भाजपा में शामिल हुई तो ये कयास तो शुरू से लगाए जा रहे थे। देखिए, मैं बताऊं आपको अंदर खाने की बात, ज्योति मिर्धा इसी एग्रीमेंट के साथ बीजेपी में गई थी कि उन्हें एमपी का टिकट नागौर से दिया जाए। वो विधानसभा चुनाव लड़ने का बिल्कुल भी उनका मन नहीं था और उन्होंने साफ मना किया था पार्टी को कि वो नहीं लड़ना चाहती विधानसभा चुनाव। फिर भी पार्टी ने कहा कि कोई दिक्कत नहीं है, आप नागौर से ट्राई कीजिए, अगर जीते तो बेहतर, नहीं जीते तो भी हम आपको एमपी का टिकट देंगे ही देंगे। तो नागौर से उनको टिकट दिया गया है। अब इसमें मीडिया रिपोर्ट्स में क्या था कि हारे हुए लोगों को टिकट नहीं दिया जाएगा, और अब ये अपवाद है क्योंकि नागौर से ये हारी हैं और इनको टिकट दे दिया गया है।
जी। जी।
और दो ऐसे लोग हैं, देखो ज्योति मिर्धा का एक बहुत बड़ा रसूख रहा है नागौर की राजनीति, मिर्धा परिवार बहुत बड़ा परिवार है, बहुत कुछ वहां नागौर के लोगों के लिए उन्होंने किया है। अब ये कांग्रेस से आई और भाजपा में इसी शर्त पे कि मुझे एमपी का टिकट दिया जाए, और ऐसे ही एक व्यक्ति अभी पिछले दिनों गए हैं, आपको बता दूं मैं, डूंगरपुर बांसवाड़ा से महेंद्रजीत सिंह मालवीय, वहां पर सिटिंग एमपी थे कनकमल कटारा, उनका टिकट बीजेपी ने काटा और उनकी जगह रिप्लेस किया है महेंद्रजीत सिंह मालवीय को।
मालवीय। मालवीय।
तो नागौर की राजनीति, अब मुझे तो सबसे इंटरेस्टिंग फैक्टर ये लग रहा है कि हनुमान बेनीवाल अब क्या करने वाला है, क्योंकि अब गठबंधन का तो ऑप्शन बीजेपी के साथ बचा नहीं है। मुझे लगता है कांग्रेस के साथ में अगर हनुमान बेनीवाल का गठबंधन होगा तो चुनाव वहां भी बहुत शानदार होगा, क्योंकि मिर्धा और बेनीवाल के बीच में कंपटीशन बहुत पुराना है।
जी जी। चूरू से देवेंद्र झाझड़िया का नाम आ रहा है।
भाई देखिए, चूरू का तो मैंने, मैं सुबह एक जब मेरा एक्स हैंडल को खोल रहा था तो उसमें मैंने देखा कि लगातार लोग ये कह रहे हैं कि देवेंद्र झाझड़िया को टिकट मिलने से ज्यादा चर्चा है राहुल कस्वां की टिकट कटने की।
जी।
पूरे राजस्थान में चर्चा है चूरू की। चूरू में राजेंद्र राठौड़ तारानगर से चुनाव हार गए और उसके बाद कांग्रेस के प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा हमलावर रहते हैं हर सभा में, चाहे कहीं भी जाए टारगेट करते हैं राजेंद्र राठौड़ को। अब राजेंद्र राठौड़ बार बार ये कह रहे थे कि मुझे तो अपनों ने ही हराया। अपने कौन? राहुल कस्वां जो चूरू से सांसद हैं, और भीतरघात का आरोप लगातार लगा उनके ऊपर, और उसी का खामी राजेंद्र राठौड़ की एक जीत ये है, वो चाह रहे थे कि राहुल कस्वां का टिकट कट जाए। अंजुम आपको बताऊं, पिछले तीस सालों में राहुल कस्वां के अलावा या राहुल कस्वां की परिवार के अलावा ना यहाँ पे चूरू में टिकट नहीं गया किसी को, पहली बार हुआ है। ये पैरा ओलंपियन है देवेंद्र झाझड़िया, इनका नाम जयपुर ग्रामीण से भी चल रहा था, इनको फिर चूरू से टिकट दे दिया गया। जाट सीट है इसलिए वहां पर उसे रिपैलेस किया गया है, चूरू में राहुल कस्वां को हटाया गया है। अब राहुल कस्वां के संपर्क में कांग्रेस है, कांग्रेस उन पर दाव खेल सकती है। मुझे समझ आ रहा है कि कांग्रेस से चुनाव लड़ेंगे।
जी जी जी। सीकर से स्वामी सुमेधानंद का नाम आ रहा है।
आना था, उसमें कोई दो राय नहीं था, क्योंकि वहां पर ऐसा कोई बड़ा नाम मुझे लग नहीं रहा था। कांग्रेस में जरूर दो नाम चल रहे हैं, महादेव सिंह खंडेला का नाम चल रहा है, सीताराम लांबा का नाम चल रहा है, तो इसलिए मुझे नहीं लग रहा था कि वहां पर महाराज के अलावा कोई आएगा।
जी जी।
संगठन में उनकी अच्छी पकड़ है। दूसरा, जिस तरीके से बीजेपी राम मंदिर को भी अपने पक्ष में लेना चाह रही है और है भी उनके पक्ष में, कि साधु समाज में एक मैसेज देना, क्योंकि इस बार बाबा बालकनाथ को टिकट नहीं होगा क्योंकि भूपेंद्र यादव दे दिया अलवर से टिकट, तो स्वामी सुमेधानंद को एक साधु संत समागम से उन्हें एक व्यक्ति को तो टिकट देना ही था, तो वहां स्वामी सुमेधानंद उनके फिट बैठ रहे थे, जाट समुदाय से आते हैं, तो इसीलिए मुझे लगता है सीकर से उनको टिकट दिया गया।
होना चाहिए। भरतपुर से राम स्वरूप कोहली को दिया गया, उसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, भरतपुर में क्या था कि रंजीता कोहली का आपसी पार्टी में कह लें या जमीनी लेवल पर विरोध हो रहा था रंजीता कोहली का, तो रंजीता कोहली का जो विरोध था वो कहीं ना कहीं उनके टिकट के लिए नुकसानदायक हुआ है। हालांकि प्रधानमंत्री बहुत बातें कह रहे हैं कि तैंतीस प्रतिशत महिलाओं को टिकट दिए जाएंगे, लेकिन अभी मुझे ऐसा नहीं नजर आ रहा है, क्योंकि पंद्रह में से महज एक टिकट दिया गया है, वो ज्योति मिर्धा को, जो कांग्रेस से आई है। महिलाओं को अभी टिकट इतने नहीं मिले हैं। अगर पच्चीस की बात करें तो सात से आठ टिकट राजस्थान में महिलाओं के हिस्से की बनती हैं। हालांकि अभी ऐसा होता मुझे नजर नहीं आ रहा है। अब आप बात कर रहे थे, कहाँ की पूछ रहे थे आप?
मैं सर भरतपुर की पूछ रही
हाँ, भरतपुर। भरतपुर में रंजीता कोहली के स्पेस पे रामस्वरूप कोहली को दिया गया है, वो भी जमीनी लेवल के कार्यकर्ता हैं।
जी।
एससी वर्ग को साधने चाहे तो रंजीता को दे दीजिए, चाहे रामस्वरूप को, कोहली समाज से है वो, तो दोनों को ही साधने की कोशिश की जा रही है।
जी।
अब वहां कांग्रेस इस पर दाव लगा रही है, वहां संजना जाटव या भजनलाल जाटव। देखिए, संजना जाटव महज कुछ वोटों से चुनाव हारी थी, आपको पता होगा, यहाँ अलवर के ही विधानसभा से लड़के गई थी वो, और वहाँ रमेश खींची जी खेडली का जो इलाका है वहां से।
जी जी।
और अब संजना जाटव पर जिस तरीके से कांग्रेस चाह रही है दाव खेलना, तो यहाँ भी अच्छी फाइट है। एससी रिजर्व है भरतपुर भी, तो वहाँ मुझे लग रहा है रंजीता कोहली की जगह इसीलिए रामस्वरूप कोहली को दिया गया हो।
उदयपुर से मन्ना लाल रावत को
मन्नालाल रावत एक बड़ा नाम है, अधिकारी रहे, आरटीओ डिपार्टमेंट से जुड़े हुए हैं। वहाँ पर एक अर्जुन लाल मीणा करके एमपी थे और वो अब बहुत सक्रिय नहीं थे या बहुत ज़्यादा स्वस्थ भी नहीं थे, उनकी तबीयत भी नासाज रहती है।
जी।
इस वजह से मुझे लगता है कि भाई हम ग्राउंड लेवल के लोगों को भी देखिए टिकट दे रहे हैं, तो वहाँ से मन्नालाल रावत को उदयपुर से रिप्लेस किया गया है, मुझे जो समझ में आता है। बाकी उनके बारे में मैं बहुत जानता भी नहीं हूँ।
अलवर से भूपेंद्र यादव के बारे में क्या कहेंगे?
जी जी जी, अलवर का तो देखिए बहुत पहले से ही चर्चाओं में था। अलवर में तीन नाम लगातार थे। जैसे ही भाजपा की संगठन सूची आई तो मैंने कह दिया था कि अगर महाराज जी को संगठन में जिस तरीके से प्रदेश उपाध्यक्ष की जिम्मेदारी दी जा रही है, मुझे नहीं लगता कि अब दोबारा लोकसभा चुनाव लड़ाया जाएगा। अब आप समझिए, भूपेंद्र यादव वास्तव में चुनाव लड़ना चाहते थे हरियाणा के महेंद्रगढ़ से, भिवानी से, गुरुग्राम से, ऐसी जगह जाना चाह रहे थे। लेकिन हरियाणा में पिछले दिनों में जो यादव वर्सेस जाट की एक वहाँ अदावत चल रही है, उन्हें लगा कि भाई वहाँ नुकसान हो जाएगा। अलवर की अगर आप हिस्ट्री देखिए, क्योंकि अभी पिछली बार से पहले हमारा, मेरा भी लोकसभा क्षेत्र अलवर रहा है, तो मैं इसे बहुत नज़दीक से देखता हूँ।
जी।
देखिए, यहाँ पर अधिकांश समय या अधिकांश बार पिछली नौ मरतबा तो भारतीय जनता पार्टी ने यादव कैंडिडेट पे ही दाव खेला है। तो जसवंत यादव, इसके अलावा राम सिंह यादव कांग्रेस से रहते हैं, महंत बालकनाथ, चांदनाथ, घासीराम यादव, तो यादव कॉन्स्टिट्यूंसी से कहा जा सकता है, इसीलिए यादव चेहरे पर उन्हें दाव खेलना था।
जी।
अब इसमें नाम भाजपा में भूपेंद्र यादव थे। भूपेंद्र यादव का अलवर से नाता है, अजमेर के रहने वाले हैं, राज्यसभा से सांसद है, केंद्र में मंत्री हैं। और अलवर से क्या नाता है कि उनकी जो दो बहनें हैं वो यहाँ उनका विवाह हुआ है अलवर में, तो वो बहुत पुराना नाता अपना यहाँ से बताते हैं। और यहाँ के जो विधायक हैं, जो कार्यकर्ता हैं, जमीनी लेवल के नेता हैं, उनसे सीधा उनका जुड़ाव है। अब दो चीजें आप अलवर में समझिए, जिस तरीके से किसी भी यादव को मंत्रिमंडल में जगह नहीं मिली थी अलवर में, उससे यादव समाज नाराज, तो बीजेपी कहीं उसको मैनेज करने के लिए भूपेंद्र यादव को टिकट दे रही है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि उसका कोई मतलब सार्थक होता नजर आता है।
जी।
देना भी उनको तो यादव को ही था। अगर महाराज जी को मंत्री बनाया जाता, तो जसवंत यादव को मंत्री बनाया जाता, तो यादव समाज कहीं ना कहीं संतुष्ट होता भाजपा। दिल खोल के वोट किया इस बार उन्होंने, भारतीय जनता पार्टी को यादवों ने बहुत वोट दिया है।
जी।
अब फंस गया पेज, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने मीटिंग, बाकायदा मीटिंग हुई अलवर में, और उसमें यह कहा कि सरकार ने हमें सही तरीके से प्रतिनिधित्व नहीं दिया, और दिया भी नहीं, कोई मंत्री नहीं रहा उनका, तो इससे नाराज तो है ही। बाबा बालकनाथ एक समय मुख्यमंत्री की रेस में लाए गए, फिर डिप्टी चीफ मिनिस्टर, फिर लगा कोई बड़ा महकमा मिलेगा और फिर कुछ नहीं मिला, एमपी से विधायक बनाकर महज छोड़ दिया।
जी जी।
तो विरोधी भी इस चीज को एक तरीके से पॉइंट बनाकर खेलते हैं, और होता भी है, टीस भी होती है मन में, जिस समाज के लिए आपने वोट किया, जिस पार्टी के लिए वोट किया, अगर वो ना दे, वही फैक्टर है जैसे किरोड़ी लाल मीणा के साथ में मीणा समाज नाराज है, यहाँ यादव समाज नाराज है। अब मैनेज कैसे करते हैं, ये निश्चित है कि समाज का वोट समाज को पड़ेगा, ये तो मैं आपको फैक्ट कर देता हूँ। अब कांग्रेस क्या दाव खेलेगी, क्या भंवर जितेंद्र चुनाव लड़ेंगे, क्या किसी यादव चेहरे के साथ जाएंगे।
जी।
मैं बहुत बार ये कह चुका हूं, अगर डॉक्टर करण सिंह यादव चुनाव लड़े तो मैं पचपन पैंतालीस में जाना चाहता हूं, पचपन में करण सिंह यादव के साथ चला जाना चाहता हूं।
जी।
लेकिन मुझे करण सिंह यादव के चुनाव लड़ना बहुत आसान नजर नहीं आता है, क्योंकि जिस तरीके से वो भंवर जितेंद्र के खिलाफ मुखर होकर बोले थे, आज कद बड़ा है भंवर जितेंद्र सिंह।
जी, जी।
दिल्ली की बात कर ले, राजस्थान की बात कर ले, तो मुझे अब लग नहीं रहा, क्योंकि धौलपुर की न्याय यात्रा मैं देख रहा था, वहां जिस तरीके से सर्किट हाउस में कांग्रेस के सभी नेता बैठे थे, करण सिंह यादव भी बैठे थे।
जी।
चाह तो रहे, चाह तो मन में उनके भी टिकट की है, अगर पार्टी बड़ा मन करके करण सिंह यादव को टिकट दे दे तो मैं समझता हूं कि अलवर की सीट कांग्रेस जीत सकती है। लेकिन इंटरनल इनपुट की बात करें तो ललित यादव का नाम सबसे आगे चल रहा है, जो मुझे सुनने में आ रहा है कि ललित यादव जो मुंडावर से एमएलए काफी बड़े मार्जिन से चुनाव जीते हैं, उनका नाम लोकसभा में जोरों शोरों से चल रहा है।
जी, जी। जी।
अब फाइट है, टफ फाइट है, मैं तो ये कहूंगा टफ फाइट मानता हूँ अलवर को।
झालावाड़ बारां में दुष्यंत सिंह का नाम है, उसको लेकर क्या कहेंगे?
आना था, वहां भी कोई इतना बड़ा विषय नहीं था। मुख्यमंत्री के बेटे हैं और लगातार शायद चौथी या पांचवी, मतलब इतनी ज्यादा बार से सांसद हैं, तो रिस्क नहीं लेना चाहती थी भाजपा।
जी, जी।
हालांकि वसुंधरा राजे अभी बहुत साइलेंट है, दुष्यंत सिंह को इसी वजह से वहां से टिकट दिया गया।
चित्तौड़गढ़ में सीपी जोशी को चुना गया, उसको लेकर?
देखिए प्रदेश अध्यक्ष हैं, मैं बहुत पहले कह चुका हूं, कार्यकारी प्रदेश अध्यक्ष किसी को बनाया जाएगा, क्योंकि संगठन में जिस तरीके से काम किया है, नेतृत्व अगर सीपी जोशी ने राजस्थान में प्रदेश अध्यक्ष रहते हुए कहा किया, सरकार बनाई, तो फिर उसका क्रेडिट मिलना चाहिए और मिला, इसीलिए मारवाड़ से उन्हें रिपीट किया गया है। चित्तौड़गढ़, सॉरी मेवाड़ चित्तौड़गढ़ का हिस्सा है, तो मेवाड़ से उन्हें रिपीट किया गया।
जी, जी।
मेवाड़ में भाजपा जिस तरीके से, हालांकि देखिए वहां पर जो चंद्रभान आक्या है उनसे काफी विरोध रहा, निर्दलीय वो जीत गए, इन सबको नजरअंदाज कर दिया और सीपी जोशी को चित्तौड़गढ़ की कमान वापस दी गई, जो मुझे नजर आता।
डूंगरपुर बांसवाड़ा महेंद्रजीत सिंह मालवीय को?
मैं आपको बता चुका हूँ, देखिए वो तो एग्रीमेंट पे गए थे, कनकल जो कनकमल कटारा थे उनको हटाया गया।
जी, जी, जी। हम्म।
वहाँ इंटरेस्टिंग होगा जो बाप है, बाप एक पार्टी है वहां पर, आदिवासी जो पार्टी है, कांग्रेस से गठबंधन की बातें चल रही हैं, तो मुझे लगता है कि अगर उनका दोनों का गठबंधन हो गया तो फिर इंटरेस्टिंग होगी फाइट डूंगरपुर बांसवाड़ा की भी, क्योंकि महेंद्रजीत सिंह मालवीय ने उनका, उनकी टीस क्या थी समझिए, उनसे अगर वो नेता प्रतिपक्ष बना दिए जाते ना तो चुनाव नहीं लड़ते वो, लेकिन अब कह रहे हैं कि मुझे कांग्रेस ने कुछ नहीं दिया, अगर मैं, हम जो एक एपिसोड कर चुके हैं, अरे भाई आपको एमपी बनाया, एमएलए बनाया, जिला प्रमुख बनाया, तो वो सारी कांग्रेस को सोचने का विषय है, हम तो नहीं सोच रहे उसके बारे में।
जी, जी। हम्म। जी। जी। जी।
लेकिन महेंद्र सिंह मालवीय एग्रीमेंट करके गए थे, मैंने पहले कह दी कांग्रेस के दो लोगों को लेकर, इसी तरीके से कांग्रेस मुक्त भारत बनाने के लिए भाजपा बात कर रही है।
हम्म। कोटा से ओम बिरला का नाम आ रहा है।
वैश्य समाज का बड़ा चेहरा है, देना ही था उनको, विरोध वहां भी हो रहा उनका, लेकिन जो वैश्य समाज है, ब्राह्मण बनिए और जो व्यापारी वर्ग है, उससे नाराजगी भाजपा मोल नहीं लेना चाहती, इसलिए टिकट देना उनका बन रहा था।
जी। जी, जी।
लोकसभा अध्यक्ष बड़ा चेहरा है जो आज की तारीख में, और प्रधानमंत्री और अमित शाह के भी नजदीक है, क्योंकि लोकसभा अध्यक्ष के रूप में अगर कोई व्यक्ति चुन के जाता है तो निश्चित रूप से बहुत कॉन्फिडेंशियल व्यक्ति होता है, इसलिए मुझे लगता है ओम बिरला को जाना था, ओम बिरला गए हैं।
जी।
कोटा से दो नाम और चल रहे हैं, कोटा से कभी कभी कहते हैं शांति धारीवाल को भी लड़ाया जा सकता है, मुझे लग रहा है कोटा से अशोक चांदना लड़ेंगे, कांग्रेस के जो एक मतलब डिफेंडर नेता इस समय बाकायदा सड़कों पर जो लड़ाई लड़ रहे हैं, क्रेज है उनका, अशोक चांदना का बड़ा क्रेज है, तो वो भी लड़ सकते हैं उनके सामने चुनाव, वहां भी चुनाव अच्छा है।
जी। राजस्थान की 25 सीटों में से 15 सीटों पर जो नाम घोषित कर दिए गए उसके बारे में हमने बता दिया और अब आगे देखते हैं कि भाजपा अपनी 10 सीटों पर किसके नाम घोषित करती है।